जब भी हम महादेव को स्मरण करते हैं या उनकी पूजा करते हैं तो हम कहते हैं हर हर महादेव अब ऐसा ही गौरव एक और देवी को प्राप्त हैं देवी गंगा को जब भी हम गंगा में प्रवेश करते हैं उस जल को हाथ में लेते हैं और कहते हैं हर हर गंगे अब भारत में इस संसार में इतनी सारी नदिया हैं कि ये गौरम ये सम्मान ये महांता केवल देवी गंगा को ही प्राप्त है ऐसा क्यों है क्योंकि देवी गंगा जहां से बहना प्रारम करती है वहीं से इस संसार को सीचना प्रारम करती है अपने संजीवनी शक्तियों से वो इस संसार का भला करती है, मनुष्र के भीतर के पाप, उनका रात्मक्ता, वो मलीमता, वो अपनी भीतर समाहित कर लेती है, उस मनुष्र का शुद्धी करण करती है, और बदले में कुछ भी नहीं मागते हैं, इसी प्रकार हमारे जीवन में में भी कुछ लोग हैं, यदि हम उनकी साहता कर पाएं, संकटों से बाहर निकलने के लिए उन्हें प्रिरणा दे पाएं, उन्हें शक्ति दे पाएं, उनकी दुख, उनकी पीड़ा को हम हर पाएं, और बदले में कुछ भी न मांगें, तो हम भी महानता के पत पर अग्रसर हो जाते हैं, बली वो दिवस ना हो जाँ हमारी जैजैकार हो, कि तो उस दिवस पर हमें हर हर महादेव और हर हर गंगे का परमार तवश्रग्यात होगा, आईए और मेरी साथ प्रेम से कहिए, राधे राधे